हेलो दोस्तों मैं जया एंड वेल्कम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंड्स देखो अभी मैं अपनी बेटी की डॉल के लिए ड्रेस त्यार कर रहे हूं तो अभी रात के नौ बज रहे हैं तो मेरी बेटी सो गई है तो काफी दिनों से वो कह रही थी डॉल का ड्रेस त्यार करने तो मैंने सोचा कि अभी बना देती हूं फिर उसे सुबर में सर्प्राइज मिलेगा तो मैंने सोचा अभी रात को ही बना दूँ वो सोरी है तो तो सुबर में मैं उसे दिखाऊंगी तो ये देखिए उसके लिए मैंने डॉल का ये ब्लाउस त्यार किया है तो कुछ इस तरह से मैंने इस कपड़े को कट किया और ये इस तरह से ऐसे इसका ब्लाउस त्यार किया है तो ये इतना बचा हुआ कपड़ा है तो ये इसका ब्लाउस त्यार हो गया है अब इसका घेरा त्यार करूंगी तो देखिए तो ये उपर का ब्लाउस त्यार हो चुका है अब ये मैं इसका घेरा बना रही हूँ लहंगे का तो इसके लिए देखिए ये ये मेरे ही लहंगे का बचा हुआ कपड़ा है क्योंकि मैंने लहंगा सिलवाया था तो ये उसी का कपड़ा थोड़ा सा रह गया था तो मेरे पास था काफी दिनों से तो मैंने सोचा इसी का इसके लिए लहंगा त्यार करूँ तो ये काफी प्यारा भी है और ये सुन्दर भी लगेगा तो आपको ये कैसा लग रहा आप जरूर बताना और ये बहुत ही जल्दी बन जाएंगे तो ये मैंने पहले इसमें सारा प्लेट किया है तो आप देख सकते हो मैं आपको पास से दिखाती हूँ ये देखे ये इस तरह से साड़े चारू तरप से मैंने सारे कपड़े में प्लेट मार दिया है और ये प्लेट मारने के बाद देखे इसको प्लेट करने के बाद इसके कमर का साइस को नापेंगे वैसे मुझे लगता है ना कि ये कमर के साइस का आ गया होगा फिर भी एक बार इसे पहले इसे एक बार नाप के देख लेती हूँ तो यह आ गया कमर के साइज का देख लीजिए तो अब बस इसे सिलाई करना है तो यह काफी प्यारा ड्रेस त्यार होगा तो इस तरह से सारे कपड़े में छोटे-छोटे प्लेट करेंगे पहले और फिर इसे डॉल के साइज का नाप लेंगे तो देखे यह सारे कपड़े में मैंने इस तरह से प्लेट कर दिया है अब इसे कमर से डॉल का साइज का बना दूंगी तो देखो इस तरह से मैंने इसे पलट के पीछे से सिलाई कर रहे हूं तो यह मैंने कमर का साइज ले लिया है डॉल का अब बस इसे सिलाई कर रहे हूँ तो इसे सिलने के बार पहना दूंगी तो ये काफी प्यारा ड्रेस बन के तयार होगा फ्रेंड्स तो मैंने और भी डॉल का ड्रेस बनाया हुआ है तो मेरी बेटी जब भी कहती है तो डॉल का ड्रेस बना देती हूँ मैंने किसी का गाउन भी बनाया है डॉल का किसी को फ्रॉग भी पैना दिया है तो इस तरह से और भी सारी डॉल को मैंने ड्रेस पैनाया है तो इस बार सोचा मैंने किल लहंगा बना देती है उसके लिए तो मेरे पास कपड़ी भी थे तो मैंने सोचा लहंगाई बना दू तो तो यह इस तरह से तो अभी इसे थोड़ा और सिलाई कर दूंगी और यहां लैस लगा दूंगी ताकि यह जो लहंगे का यह कमर है यह अच्छे से बैठ जाए तो दीखिए अभी थोड़ा काम और रह गया इसका तो अभी मैं कम्प्लेट करके आपको दिखाती है तो दीखिए यह लहंगा बनके तैयार हो चुका है तो अभी इसका कमर को थोड़ा सा टाइट करूंगी तो यह इस तरह से इसका इसे मैं लैस लगा दूँगी यहाँ पे तो यह काफी प्यारा बनके तैयार हो जाएगा तो दीखिए यह मेरे पास लैस भी है पतला सा यह बहुत ही प्यारा लैस है आप देख सकते हूं तो इसे ही मैं लगाऊंगी और यह काफी प्यारा ड्रैस बनेगा तो इस तरह से मैं इसे भी यहाँ लगा दूँगी सिलाई करूँगी तो अभी मैं आपको दिखाती हूं इसे तो दीखिए यहाँ मैं इसके घेरे में उपर लेस लगा रही हूं तो इससे यह काफी प्यारा बनेगा तो यह इसका कमर का घेरा है तो इसकी साइस का मैंने करके और इसमें लेस लगा के इससे काफी प्यारा लुप दूँगी तो यह बस ड्रैडी होने वाला फ्रैंड्स तो यह जर्स्ट अब तैयार होने वाला है तो देखिए तो फ्रेंड्स देखो लहंगा बनके रैडी हो चुका है तो अब मैं इसे पहनाऊंगी तो इस तरह से इसे यह घीरा पहना दूँगी कि तो अब इसका बाल भी बनानाय यह बाल इसका खुल गया न तो अब इसका बना दूंगी तो यह काफी प्यारी लगेगी तो देखिए इसका हाथ निकल गया तो यह ब्लाउस बनने के बाद इसका हैंड सेट कर देंगे तो इस तरह का ड्रेस काफी प्यारा लगता है डॉल में तो देखिए इसका ड्रेस त्यार है अभी मैं इसके बालों में रबड भी लगा देती हूं तो यह और भी प्यारी लगेगी तो देखिए तो फ्रेंड्स ये डॉल के लिए मैंने कपड़े थोड़े से रह गया थे तो इसका मैंने पर्स भी बनाया तो अभी तेखो ये कम्प्रेट हो गया तो इसमें वही वाली लैस लगा के इसकी हैंडल त्यार की है तो ये इस तरह से काफी प्यारा इसका पर्स भी तैयार हो गया आप देख सकते हों तो इसमें डॉल अपना कीमती ज्यालरी रख सकती है मतलब अपना कुछ भी समान रख सकती है